स्वागत है आप सभी का gskipathshala में। दोस्तों ये UPPSC RO ARO के लिए ये टेस्ट सीरीज है, ये बेसिकली दृष्टि की टेस्ट सीरीज है ये, ठीक है। ये इसका दूसरा पार्ट है, पहला पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड है, आपने नहीं देखा है तो देख लीजिए। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न करवाए हैं, बहुत अच्छे तरीके से मैंने उसको व्याख्यायित भी किया है। तिरपन प्रश्न तक, 53 क्वेश्चन तक मैंने करवा दिए हैं। आगे आज वाले जो होगा, आज आगे के प्रश्न करवाए जाएंगे। कोशिश रहेगी आज ख़त्म कर दूँ, अगर नहीं हो सकता है, नहीं हो पाएगा या बहुत बड़ा हो जाएगा वीडियो तो एक पार्ट और ले आएंगे इसको, ठीक है। नहीं तो कोशिश रहेगी कि पूरा ही ख़त्म कर दूँ। इसको वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करवा रहे हैं, ठीक है। आप लोगों को अगर ये सीरीज़ आप पसंद नहीं करेंगे तो ये टेस्ट पूरा कराने के बाद मैं फिर दूसरा नहीं करवाऊँगा इसको। तो आप इसको अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके का बेहतर आपको एक्सप्लेनेशन के साथ अगर आप सीरीज़ ये करना चाहते हैं तो आप अपना जो है ये, इसको शेयर कीजिएगा और लाइक करवाइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब, ठीक है। क्योंकि अगर आप नहीं करवाते हैं ये सब सारी चीज़ें तो मोटिवेशन नहीं प्राप्त होता है और उससे फिर आप समझ रहे हैं कि क्या हो सकता है, <laughs> ठीक है। तो बेसिकली यही है आप लोगों से गुजारिश कि आप लोग इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो देखते हैं तो लाइक किया कर दिया करिए, क्या दिक्कत है। और ये कोई बहुत ऐसी चीज़ नहीं है इसमें कि मतलब आपके नुकसानदेह वाली चीज़ नहीं है, फ़ायदे की ही चीज़ है। अगर आप देखेंगे तो आपका ज्ञानवर्धन ही होगा, ठीक है, उसमें आपका नुकसान नहीं होगा। तो अगर आप बैठे बैठे देख डालिए पूरा वीडियो, नहीं पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो वीडियो ही देख लीजिए इस तरीके से, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले फटाफट। देखिए ये बाईलिंगुअल है तो दोनों हैं, आप देख लीजिएगा इसमें प्रश्न को, इधर भी देख लीजिएगा। आपको अगर इंग्लिश हिंदी में अगर दिक्कत होती है पढ़ने में तो आप इंग्लिश वाला भी देख सकते हैं, ठीक, क्योंकि कई सारे टर्म्स ऐसे होते हैं जो हिंदी में नहीं समझ में आते, इंग्लिश में आपको बेहतर समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो देख लीजिएगा इसको आप, इसीलिए मैं इसको बड़ा भी नहीं कर रहा हूँ, इसी तरीके से इसको मैं सॉल्व करवाऊँगा, ठीक है। चलिए तो देखिए इसमें फिफ्टी फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें पूछ रहा है, दो कथन दिए हुए हैं। यह राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ द्वारा जारी किया जाता है, तो बिल्कुल सही है ये, ठीक है, पहला कथन एकदम सही है, ठीक है। मौद्रिक नीति समिति जो एमपीसी होती है मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए सीपीआई डेटा का प्रयोग करती है, तो बिल्कुल ठीक है, ये दोनों कथन सही हैं। इसमें आपका सी वाला करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक। सीपीआई जो है चार प्रकार होते हैं इसके, एक तो होती है जो औद्योगिक श्रमिकों के लिए, इंडस्ट्रियल जो वर्कर होते हैं उनके लिए सीपीआई, ठीक है। और एक होती है जो एग्रीकल्चर, जो एजी एग्री के जो ये होते हैं ना मजदूर, उनके लिए होती है, ठीक है, सीपीआई। एक ग्रामीण मजदूरों के लिए और एक ग्रामीण शहरी संयुक्त। तो ये चार प्रकार के याद रखिएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं फटाफट, ठीक है। देखिए प्रौद्योगिकी विकास को बढ़ावा देने के लिए भारतीय नौसेना ने उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस संस्थान के साथ समझौता ज्ञापित किया है या हस्ताक्षर किया है? ये यूपी के लिहाज से भी ये महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स है, कहीं भी ये पूछा जा सकता है, तो ये याद रखिएगा। इसमें जो है करेक्ट आंसर आईआईटी कानपुर है, ठीक, तो ये याद रखना, ठीक है। निम्नलिखित में से हाल ही में किसे भूटान के national order of merit gold से सम्मानित किया गया, तो कौन है? तो ये डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह। ये बेसिकली कौन है? ये डब्ल्यू एच ओ की साउथ ईस्ट एशिया की ये क्षेत्रीय निदेशक हैं ये डॉक्टर पूनम क्षेत्रपाल। हालांकि अभी ये चेंज हो गई हैं, कोई और बन गया है, लेकिन जब ये थी और इन्होंने इनके जो कार्य को मतलब सराहना देने के लिए, उनको प्रशंसित करने के लिए, ठीक है, प्रशंसा देने के लिए ये national order of the merit gold medal award दिया गया है नेपाल की तरफ से। तो दोनों तरफ से प्रश्न बन सकते हैं कि किस देश ने दिया, तो ये याद रखना नेपाल ने। निम्नलिखित में से किस बैंक ने नारी शक्ति बचत खाता, नारी शक्ति बचत खाता शुरू किया है? तो ये बैंक ऑफ इंडिया, BOI, याद रखना BOI, ठीक। चलिए, नारी ये जो एम्पावरमेंट है, मतलब वुमेन एम्पावरमेंट के लिए और वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए इस तरीके के जो प्रयास हैं वो चलते रहते हैं, किया जाता है बैंकों के द्वारा, आरबीआई के द्वारा, सरकार के द्वारा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस संस्थान ने जल से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत प्रौद्योगिकी का विकास किया? बहुत महत्वपूर्ण है ये। अमृत प्रौद्योगिकी कहाँ का है ये? तो आईआईटी मद्रास का है। बहुत बार मतलब इस तरीके से प्रश्न, ऐसे जो कीवर्ड वाले प्रश्न होते हैं ना, इस तरीके से पूछे जाते हैं, तो इनको याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है ये, फाइव स्टार टाइप का है, ये पूछा जा सकता है, ठीक, तो याद रखिएगा आईआईटी मद्रास। निम्नलिखित में से किस राज्य ने दिसंबर 2023 में होटल और रिजॉर्ट्स के लिए एक नई स्टार वर्गीकरण प्रणाली की शुरुआत की है? तो किसने शुरुआत की है ये? ये शुरुआत की है उत्तर प्रदेश ने। बेसिकली ये जो नई औद्योगिक ये जो पर्यटन नीति लाई थी उसी के ये एक पार्ट के रूप में है ये, इस तरीके से नई स्टार वर्गीकरण प्रणाली इन्होंने शुरुआत की है, ठीक। तो ये चीज़ याद रखना, बेसिकली जो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए है ना, तो उसके आधार पर। अच्छा, उसमें भी कई सारे क्राइटेरिया हैं, अगर किसी को वन स्टार टू स्टार इस तरीके से देना है तो उसके कुछ क्राइटेरिया हैं, अगर वो वो फुलफ़िल करते हैं तो उनको उस तरीके से स्टार जो वर्गीकरण प्रणाली है वो उसमें शामिल किया जाएगा उनको। दिसंबर 2023 में स्वर्वेद मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया? तो याद रखिएगा ये वाराणसी में किया गया है, बहुत महत्वपूर्ण है ये। ये ऐसा एक मंदिर है जहाँ पे लगभग मतलब मुझे लग रहा है बीस हज़ार से अधिक लोग बैठ के ये कर सकते हैं योग साधना, ठीक है। तो ये याद रखना, ये कहाँ पे है? ये वाराणसी में है। ये विश्व का सबसे बड़ा ध्यान साधना केंद्र भी है, ठीक। तो यही यही चीज़ मैंने आपको बताया अभी। और एक चीज़ याद रखना, ये मकराना संगमरमर से ये इसका बना हुआ है, इसका उपयोग हुआ है, ठीक है, बनाया गया है इसको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक सी सी पी आई में भारत की रैंकिंग क्या है? तो ये याद रखना, भारत की रैंकिंग क्या है इसमें, छठवीं है, ठीक, ये सिक्स्थ रैंक है। मैंने इसको छोटा इसलिए कर रखा है कि बाइलिंगुअल ये इधर भी आपको ये दिखता रहे, ठीक है, इसी वजह से इसको कर रखा है, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश, मान लीजिए जो इंग्लिश वाले छात्र हैं जिनको इंग्लिश में है तो वो उनको समझ में आएगा ये, ठीक है, तो ये याद रखना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम, निम्नलिखित में से किससे वर्ष 2023 के लिए शांति, निशस्त्रीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया? दो हज़ार तेईस के लिए किसको सम्मानित किया गया है इसमें? तो ये अली अबू, ये जो अव्वाद हैं, इनको दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। और और कौन है इसमें? जो ये है डेनियल, ये बार्नेबोइम, मतलब ये दोनों लोग हैं, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन दो, ये बी वाला, ठीक है, याद रखिएगा इसको, महत्वपूर्ण ये है। अगर किसी विदेशी जो इनको दिया गया है तो वो और भी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न हो, हमेशा पूछे जाते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक, किनको किनको दिया गया है ये, ठीक है, ये याद रखना, गांधी, इंदिरा गांधी शांति ये पुरस्कार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तिरसठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे ब्रैंडन हॉल समूह ग्रुप के प्रौद्योगिकी उत्कृष्टता पुरस्कार 2023 में रजत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किसको दिया गया है ये इन, इनमें से? तो ये राष्ट्रीय जो ताप विद्युत निगम है, नेशनल थर्मल जो एनटीपीसी है ना, एनटीपीसी, इसी को दिया गया है ये, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे छठे रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सुकृता पॉल कुमार हैं, ठीक है, इनको सम्मानित किया गया है, याद रखिएगा ये ये महत्वपूर्ण पुरस्कार है। इस तरीके से जो है उनके, उनका एक, उनकी एक वो है, रचना है, पुस्तक है, salt and pepper selected poems, इस तरीके से है, सुकृता पॉल कुमार, तो वो भी याद रखिएगा, क्या पता उसी तरीके से पूछ ले, पुस्तक ही पूछ ले, तो पुस्तक का नाम है salt and pepper selected poems, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय पाट मित्रों मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? किसने लॉन्च किया है ये? तो ये वस्त्र मंत्रालय, वस्त्र मंत्रालय द्वारा ये लॉन्च किया गया है बेसिकली, ठीक। तो ये याद रखना, ये छः भाषाओं में है ये ऐप, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, बेसिकली जूट से संबंधित है ये, ठीक है, जूट के लिए है ये, ठीक, तो ये याद रखना। जंतु कोशिका के घटकों में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो राइबोसोम को कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्रियां कहा जाता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। रिक्तिकाएँ, ये जो वैक्यूल्स होती हैं, ये अंतःकोशिकीय दबाव बनाए रखती हैं, ठीक। तो इसमें जो है ये दोनों आंसर सही है, दोनों ये करेक्ट आंसर है, ठीक, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है? इनमें से ऐसा कौन सा जीव है जो कि थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है? तो ये मॉस जो है वो थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है, ठीक, याद रखना। ये ये इस तरीके से है, ये कहाँ किससे, मतलब अगर ये थैलोफाइटा में नहीं है तो किसमें आता है ये? तो ये ब्रायोफाइटा में आता है, ठीक, याद रखना ये। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, पौधे में जटिल स्थायी ऊतकों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? फ्लोएम जड़ों से तनों तक पत्तियों तक पानी पहुंचाने का कार्य करता है, तो ये याद रखना। फ्लोएम, फ्लोएम एफ है ना ये, जैसे फ्लो एम, ठीक है, तो फ्लोएम से आप फल, फल क्या है बेसिकली एक तरीके से भोजन, <coughs> सॉरी, ठीक है, तो ये याद रखना। कई बार इस तरीके से कंफ्यूजिंग क्रिएट हो जाता है कि आप फ्लोएम को गलत लिख देते हैं और जाइलम, जाइलम को गलत लिख देते हैं, मतलब इनके कार्य जो हैं वो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ, जैसे फ्लोएम याद है ना, तो फ्लोएम फल, फल होता है क्या है, भोजन है, तो भोजन का कार्य करता है। यहाँ क्या बोल रहा है, पानी की संचालनता, तो यानी कि ये गलत हो गया। ठीक है, तो ये गलत हो गया। दूसरा क्या बोल रहा है इसमें कि जाइलम पौधों के भागों को यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है, तो ठीक है, जाइलम जो है जल, जाइलम से जल याद रखना, जाइलम से जल और फ्लोएम से फल। जाइलम भोजन को पत्तियों से जड़ों और तनों तक पहुंचाने के लिए जिम्मेदार होता है, तो ये भी काम यही करता है। ठीक, ये याद रखना ए और सी, ये जो जाइलम वाला है, अब मैंने बताया ना कि फ्लोएम फल पहुंचाने का कार्य किसका है, तो ये जो भोजन है ये फल है, तो फल जाइलम थोड़ी पहुंचाता है, फ्लोएम पहुंचाता है। और जाइलम क्या करता है, जल और यांत्रिक शक्ति का कार्य करता है। तो ये याद रखना, ये दोनों गलत हैं, डी वाला करेक्ट आंसर होगा। ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है, तो ये देखिए आपको नाम से ही समझ में आ जाएगा कि कौन सा इनमें से पादप हार्मोन है। तो ये आपका जो ये है साइटोकाइनिन है, ये जो साइटोकाइनिन है यही वाला पादप हार्मोन है। पादप हार्मोन कई टाइप के होते हैं, ठीक है, एक जैसे आपने पढ़ा होगा ऑक्सिन, ठीक है, जिब्रेलिन और एथिलीन, ठीक है, एब्सिसिक एसिड, ये सब क्या है, ये सब पादप हार्मोन है। कुछ वृद्धिवर्धक हैं, कुछ वृद्धि रोधी हैं, यानी कि वृद्धि को रोकते हैं। तो ये जो साइटोकाइनिन है ये क्या करता है, ये कोशिकाओं को जो है विभाजन और प्रवाह, उसको प्ररोह को, इसके जो निर्माण को प्रभावित करता है। ठीक है, यह नई पत्तियां और पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट पार्श्व प्रवाह वृद्धि और ये सब जो है उसमें मदद करता है, यानी कि ये क्या है, ये बेसिकली वृद्धिवर्धक हार्मोन है। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल मानव आमाशय द्वारा स्रावित होता है, तो कौन सा है भैया इसमें से, तो जो आपका ये डुओडेनम है, आमाशय है जो ये, उसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है वही उसमें आता है, वो स्रावित होता है। ठीक है, ये याद रखना। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, मानव रक्त परिसंचरण में, मानव रक्त परिसंचरण तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो देखिए इसमें धमनियों, धमनियाँ जो है शरीर के विभिन्न अंगों को से रक्त हृदय तक ले जाती हैं। तो ये क्या मतलब सही पूछ रहा है ना, तो पहले पढ़ लीजिए सारे, पता चल जाएगा। तो धमनियाँ जो है वो विभिन्न अंगों से रक्त को हृदय तक ले जाती हैं। देखिए इसको भी एक ट्रिक बताता हूँ मैं आपको। ध, ध से क्या होता है, धमनी, धमनी से क्या होता है, ध से धमनी और ध से धड़। तो धमनियाँ अगर बात लिखे कि इसमें बोल रहा है कि अंगों से रक्त को हृदय तक पहुंचाती है। ठीक है, इसमें क्या पूछा है, सही पूछा है ना, ठीक है, ये आ, सही नहीं है ये, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये ये हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में ले जाती है, ठीक, ये धड़ की तरफ ले जाती है ना, वही मैं बता रहा था, धमनियों से धड़, धड़ क्या है आपका एक तरीके से शरीर हो गया, ठीक है, शरीर, ठीक है। तो ये इस तरीके से याद करिएगा, हो सकता है कि सही ना लगे आपको, लेकिन मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। और ये जो कोश केशिकाएँ धमनियाँ होती हैं और सिराओं के बीच में नेटवर्क बनाती हैं, तो ये ठीक है ये, ठीक है, केवल दो वाला सही है, बाकी पहला गलत है, ठीक। यहाँ पे इंग्लिश वाला देख लीजिएगा यार, इंग्लिश वाले में क्या है कि ज़्यादा समझ में आ जाएगा आपको, आर्टरीज़ और कैपिलरीज, ये मतलब आपको समझ में आ जाएंगे, नहीं तो हिंदी में क्या है कि कई बार बहुत कन्फ्यूज़न होता है, हिंदी वाले जो हैं वो तो समझ ही जाएंगे, ठीक। तो दो वाला करेक्ट आंसर हो गया उसमें डी, ठीक। निम्नलिखित में से किसे थ्रोम्बोसाइट्स भी कहा जाता है? तो ये जो आपकी जो डब्ल्यूबीसी होती है ना, डब्ल्यूबीसी, उसको थ्रोम्बोसाइट भी कहा जाता है। तो ये सॉरी, इसको डब्ल्यूबीसी को नहीं, ये प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है, ठीक, याद रखना, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन मानव तंत्रिका तंत्र का हिस्सा है? तो मानव तंत्रिका तंत्र का हिस्सा कौन सा है इसमें से पूछ रहा है। तो इसमें देखिए, ये जो कॉर्निया है, ये रेटिना है, ये थोड़ी है, ये जो सिलियरी बॉडी पर है, ये है जो आपका, कहाँ गया यार ये कौन सा आंसर, ये निम्नलिखित में से कौन सा मानव तंत्रिका का हिस्सा है? तो ये रीढ़ की हड्डी बिल्कुल ठीक है, न्यूरॉन ठीक है, सिनैप्स ठीक है, तो ये सारे ही हैं, ठीक है, डी वाला करेक्ट आंसर। मानव आंख में वस्तुओं का प्रतिबिंब बनता है, तो कहाँ पे बनता है भैया, कहाँ पे बनता है? ये रेटिना पे ही तो बनता है, ठीक है, रेटिना पे ही उल्टा सीधा बनता है ये <laughs> उल्टा बनेगा सीधा बनेगा, ठीक है, अलग अलग स्थिति में, ठीक। वृक्क की जो कार्यात्मक इकाई है वो क्या है? वृक्क, समझ रहे हो, किडनी, किडनी की जो फंक्शनल जो यूनिट है वो क्या है? तो वो नेफ्रॉन है, याद रखना, ठीक है, नेफ्रॉन्स। अब इसमें देखिए आपको चुनना है क्रोनोलॉजी में कि कौन सा क्रम कहाँ से कब तक रहा, कब से कब तक शासक शासन किया। तो सबसे पहले गुलाम वंश आता <clears throat> सॉरी, सबसे पहले दिल्ली सल्तनत की बात करें तो गुलाम वंश आता है। गुलाम वंश देख लीजिए, इसमें सबसे पहले कौन सा आ रहा है, तो 1206 से लेकर के ये आपका बारह सौ नब्बे तक ये रहा गुलाम वंश। अब आप इसमें देख सकते हैं, इधर ऑप्शन भी देख सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी देख लीजिए। उसके बाद आता है कौन सा, ये खिलजी वंश आता है 1290 से 1320, ठीक है, 1290 से 1320, यानी कि बी का वन और ए का फोर। अब यहाँ देख लीजिए, इस तरीके से आपको बहुत ईजी उसमें हो जाएगा, ए का फोर और बी का वन, यही है आपका, ये जो ये सही हो जाएगा इसमें, ठीक है, बी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। तो ये याद रखना। और तुगलक वंश 1320 से लेकर 1414 तक, सैयद जो है 1414 से चौदह सौ इक्यावन, और लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से 1526, 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध होता है। बाबर जो है ये इब्राहिम लोधी को हराता है, जो कि लोधी वंश का अंतिम शासक था, और वहाँ से पड़ती है मुगल शासन की नींव, ठीक। चलिए हम आगे बढ़ते हैं फटाफट।
निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए, उन्हें कालानुक्रम, फिर वही क्वेश्चन आ गया। अब आपको इसमें पता होना चाहिए कि कौन सा युद्ध कब लड़ा गया, ठीक है, कौन सा युद्ध कब लड़ा गया, तभी आप कर पाएंगे। जैसे देखिए इसमें तो ये सारे युद्ध लगभग लगभग खिलजी इसने वो किए हैं, खिलजी अलाउद्दीन खिलजी ने लड़े हैं। तो देखिए जलंधर का जो ये युद्ध है, ये जो जलंधर वाला युद्ध है, ये बारह सौ अट्ठानवे, अच्छा ये जीता, ठीक है, बारह सौ अट्ठानबे में था ये, ये डेट लिख लीजिएगा ईयर। किली, ये जो है किली वाला बारह सौ निन्यानबे में, किली जो है वो बारह सौ निन्यानबे में। अमरोहा जो है ये तेरह सौ पाँच में, तेरह सौ पाँच में, और ये तेरह सौ छः में रावी, ठीक। तो ये ईयर याद रखिएगा। इस तरीके से जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो बनेगा आपका वन टू थ्री फोर, यानी कि जिस जैसे लिखा हुआ है वैसे ही बन जाएगा। लोधी वंश का अंतिम शासक अभी मैंने बताया, बत, बताते बताते ही ये आपको आंसर बता दिया। अच्छा, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट कर दिया करो यार, कैसा लग रहा है वीडियो, ठीक लग रहा है, अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है, ठीक है, जो भी है कमेंट करिए। और कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं वो भी कमेंट कर, किया करिए, आप लोग कमेंट ही नहीं करते हो। चौसा का युद्ध कब लड़ा गया? तो ये जो चौसा वाला युद्ध है ये बेसिकली जो पंद्रह सौ उनतालीस में किसके किसके बीच लड़ा गया था, ये हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में। तो ये याद रखना, ध्यान रखना, महत्वपूर्ण युद्ध है। देखिए विजयनगर साम्राज्य के निम्नलिखित शासकों पर विचार करें, उन्हें कालानुक्रमिक लगाएं। सबसे पहले कौन? तो हरिहर, सबसे हरिहर पहले जो है प्रथम, सबसे पहले रहता है, फिर बुक्का प्रथम आता है। तो वन टू, जहाँ पे वन टू दिखे पहले वही कर दो, ठीक है। ये जो आ गया इसमें वन टू थ्री फोर, यानी कि इस तरीके से अगर देखेंगे तो यही वाला आपका ऑप्शन आ जाएगा। ये जो देवराय द्वितीय है ये चौदह सौ छब्बीस, और उसके पहले जो कृष्ण देवराय हैं, ये कृष्ण देवराय ये आपके और बाद में आते हैं करीब पंद्रह सौ नौ के आसपास, ठीक। तो ये सबसे लास्ट कृष्णदेव हो गया, उसके पहले ये सब हो गया, ठीक है। संगम वंश, ये विजयनगर साम्राज्य के शासक हैं, ये अलग-अलग इसमें वंशज हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, अशोक द्वारा धम्म महामात्रों की जो नियुक्ति की गई थी वो कहाँ, मतलब किस में लिखा हुआ है? तो वो प्रमुख जो शिलालेख है नंबर पाँच का, वहाँ पे ये धम्म महामात्रों की नियुक्ति के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। हरिसेन, ये किसका कवि था? मतलब ये किस गुप्त शासक का, ये किसका दरबारी कवि था ये हरिसेन? तो ये समुद्रगुप्त का था ये, ठीक। ये किसका था? समुद्रगुप्त का, याद रखना, गुप्त वंश के शासक का ये दरबारी कवि था ये समुद्रगुप्त का। समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता था? उसे कहा जाता था, उसे भारत का नेपोलियन, ये मतलब आ, मतलब आयरनी है एक तरीके से। नेपोलियन को कब पैदा हुआ था और समुद्रगुप्त कब पैदा हुआ था, तो ये सब हिस्ट्री जो लिखा है यूरोपियों ने, अपने यूरोपीय यूरोपीय जो शक्तियाँ हैं या जो यूरोप में जो अच्छा अच्छी चीज़ है उसको संज्ञा दे दी यहाँ से। जबकि समुद्रगुप्त आप देखिए <laughs> समुद्रगुप्त कब था और नेपोलियन कब था, आप डिफरेंस देखिए। तो ये कहना चाहिए बजाय ये कहने की कि नेपोलियन जो है वो भार वो समुद्रगुप्त था, वो यूरोप का समुद्रगुप्त, उसके बजाय विंसेंट महोदय ने कहा कि नहीं ये भारत का नेपोलियन है। ठीक है, चलो याद ये सब चीज़ें अब याद कर, करनी ही पड़ेंगी आपको अनटिल अनलेस की कोई ये सब चीज़ें बदले। ठीक है, चलिए देखिए निम्नलिखित में से कथन, ये कथन और कारण दिए गए हैं। देखिए आपको अभिकथन पढ़िए। चंदावर की लड़ाई ने गंगा घाटी में तुर्की शासन की नींव रखी, तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। ठीक है, चंदावर की लड़ाई जीतने के बाद मोहम्मद गोरी कन्नौज और बनारस की ओर बढ़ा, तो ये बिल्कुल ठीक है, ये दोनों सही है, कथन और कारण और व्याख्या भी। राजा रवि वर्मा एक प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार थे, तो कहाँ के थे ये? त्रावणकोर के थे ये। ठीक है, त्रावणकोर के थे, याद रखना ये चीज़ इनका, त्रावणकोर। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा सडंग शब्द से संबंधित है? ये सडंग बेसिकली किस चीज़ से संबंधित है ये? तो ये चित्रकारी से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? चित्रकारी से, सडंग। ठीक है, ये याद रखना। एलिफेंटा गुफाएं थीं, तो ये एलिफेंटा गुफाएं थीं मतलब ये बौद्ध स्थल भी हैं, ठीक है, और शैव स्थल भी हैं, तो ए और बी दोनों हैं। ठीक, याद रखना। उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनाव में प्रांतीय चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यह भारत का अधिनियम सरकार, सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों के तहत आयोजित किया गया था। ठीक है, तो ये ठीक है, इसी के तहत किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को बंगाल, आसाम और उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में बहुमत मिला था, बिल्कुल नहीं मिला था ये, याद रखना ये। ठीक है, पहला तो सही है लेकिन दूसरा सही नहीं है। ठीक है, बंगाल में बिल्कुल इनको नहीं मिला था, कांग्रेस को बिल्कुल भी बहुमत नहीं मिला था। ठीक है, तो ये गलत हो गया, यानी कि जो करेक्ट ऑप्शन होगा केवल एक सही होगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। निम्नलिखित संगठन में कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए एक तरफ संगठन और एक तरफ संस्थापक नाम दिया हुआ है। हिंद एसोसिएशन जो है ये सोहन सिंह भकना, ठीक है। इंडिया हाउस श्यामजी कृष्ण वर्मा, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय सेना जो आईएनए है वो सुभाष चंद्र बोस नहीं, कैप्टन मोहन, ठीक है, मोहन सिंह, याद रखना, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। और ये पेरिस इंडियन सोसाइटी, ये मैडम भीकाजी कामा, ये ठीक है। ठीक है, तो ये सी वाला इसमें नॉट करेक्टली मैच्ड है, बाकी सारे मैच्ड हैं इसमें। ठीक, ये एडिशनल जानकारी याद रखना। हिंद एसोसिएशन जो है वो 1913, इंडिया हाउस 1905, इंडियन नेशनल ये जो है ये ये वाली उन्नीस सौ बयालीस, ठीक है, इंडियन नेशनल आर्मी ठीक, इंडियन ये वाला, एक सेकंड, भारतीय राष्ट्रीय सेना, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय सेना, इंडियन नेशनल आर्मी, ये 1942, ठीक है, पेरिस वाला ये 1905 में। तो ये ईयर भी याद रखिएगा, क्या पता आपसे क्रोनोलॉजी पूछ ले, ठीक है, तो प्रश्न में भी प्रश्न निकालना आपको आना चाहिए। क्रोनोलॉजी में पूछ ले तो क्रोनोलॉजी भी लिख लीजिएगा इसका। चलिए, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश किसान सभा से संबंधित नहीं थे? तो इनमें से ये राजकुमार शुक्ल नहीं थे, बाकी ये तीनों लोग थे, ठीक है। भारत स्त्री महामंडल की बैठक पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो याद रखना ये पुणे में हुई थी, 1910 में इसकी स्थापना भी हुई थी, ठीक है। कौन किया था? सरला देवी चौधरानी ने, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं निम्नलिखित, फिर यहाँ पे मैचिंग वाला प्रश्न है कि कौन कांग्रेस का अध्यक्ष रहा है किस स्थान पे। तो देखिए जैसे कुछ भी अगर याद आए आपको, मान लो बनारस का याद आए तो 1905 में ये गोपाल कृष्ण गोखले थे यहाँ पे, ठीक है। सी का वन, सी का वन यहाँ है, दो जगह है, ठीक। लखनऊ में आरसी ये दत्त थे, ठीक, तो बी का टू ये हो गया, तो यही वाला करेक्ट आंसर हो गया। यानी प्रयागराज वाले ये सर, ये जो विलियम बेडनबर्थ है और ये कानपुर में सरोजनी नायडू, ठीक। पहली महिला, भारतीय महिला, पहली महिला तो एनी बेसेंट थी जो कि 1917 में उन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी, पहली महिला वो थी। लेकिन अगर पूछे कि पहली भारतीय महिला कौन थी तो ये सरोजनी नायडू थी। 1925 में कानपुर अधिवेशन हुआ था। उसके पहले एकमात्र अधिवेशन जो 1924 में बेलगांव में हुआ था, उसमें गांधी जी ने यह क्या किया था, अध्यक्षता किया था, एकमात्र, ठीक, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं फराइजी विद्रोह। फराइजी विद्रोह कहाँ हुआ था ये पूछ रहा है, तो बिहार में हुआ था ये, ठीक है। ये बिहार में नहीं, बिहार में नहीं हुआ था, ये पश्चिम बंगाल में हुआ था, सॉरी पश्चिम बंगाल में हुआ था, ठीक है, ये याद रखना। हाजी सरी शरीयतुल्लाह द्वारा ये इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक। चलिए निम्नलिखित में से किसने दर्पण समाचार शुरू किया? तो दर्पण समाचार ये बाल शास्त्री जाम्बेकर, इनका नाम याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है ये, ठीक है, 1832 में, ईयर भी ध्यान रखिएगा, ठीक। मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब की गई थी? तो 1824 में, और किसके द्वारा? तो वी राघवाचारी, जी सुब्रमण्यम अय्यर, पी आनंद चार्लू, इन सब का नाम याद रखिएगा, ठीक है। मद्रास महाजन अठारह सौ चौरासी में। देसेर कथा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? देसेर कथा, तो ये सखा सखाराम गणेश देउस्कर, इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, ठीक है। अरबिंदो घोष के ये काफ़ी सहयोगी थे, ये उनके नज़दीक माने जाते थे। शिमला मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? याद रखिएगा, ये शिमला मंत्रिमंडल का जो नेतृत्व है वो मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। मद्रास की संधि निम्नलिखित में से किस किससे संबंधित है? मद्रास वाली संधि। तो देखिए, जो आंग्ल मैसूर युद्ध हो रहा था, पहला जो युद्ध हुआ मद्रास जिसमें कि मद्रास की संधि हुई, उसमें हैदर अली जीता था, ठीक है, हैदर अली जो कि टीपू सुल्तान का पिता था, तो वो पहले जीता और वहाँ पे मद्रास संधि हुई, ठीक है। दूसरे में मैंगलुरु, तीसरे में श्रीरंगपट्टनम और चौथे में ये पूरे मैसूर पे ये कब्जा कर लेते हैं, ठीक। तो ये याद रखना 1799 में। निम्नलिखित में से किसने East Indian, East India Association का गठन किया था? तो किसने किया था ये? दादा भाई नौरोजी ने किया था। निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किस, आ, किसने, जिसमें गर्मपंथियों को पुनः शामिल किया गया? तो मतलब कहाँ पे हुआ था ये? अंबिका चरण मजूमदार ने किया था क्या? ये ध्यान रखना आप, कहाँ पे किया था ये? ये जो हुआ था ये कि जो गर्मपंथी हैं उनको पुनः शामिल किया था, तो ये लखनऊ में किया गया था, ठीक है, 1916 वाले उसमें जो सत्र हुआ था ये, ठीक, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। देखिए सौवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में अखिल भारतीय महासंघ का प्रावधान था? तो ये 1935 वाला जो अधिनियम आया था उसी में ये बनाया गया था ये प्रावधान कि एक महासंघ बनेगा, ठीक है, जिसमें देसी रियासतें हैं प्लस जो ब्रिटिश क्षेत्र क्षेत्र थे उनको मिला करके एक संघ बनाया जाता, ठीक है। हालांकि ये बना नहीं, कभी सफल नहीं हुआ ये। वाहनों में पश्च दृश्य दर्पण जो रियर व्यू मिरर है, तगड़ी हिंदी लिख दी है, उसमें कौन सा दर्पण यूज़ होता है, ठीक है। तो ये इसमें कौन सा जो दर्पण है यूज़ होता है, ये ये वाला जो है रियर व्यू मिरर, आपने देखा है रियर व्यू मिरर, देखिए गाड़ियों में लगा रहता है, ठीक है। तो उसमें जो लगता है वो उत्तल दर्पण होता है, ठीक है, याद रखिएगा ये चीज़। उसमें क्या होता है देखिए आपको, हालांकि उसमें एक चीज़ और भी ये ध्यान देने वाली बात होती है, जैसे आप उसमें देखते हो मिरर में परछाई वो चित्र देखते हो, ठीक है, उसमें क्या होता है कि वो उससे अधिक नज़दीक दिखता है, यानी कि जो दिख रहा है उसमें दूर दूर दिखता है कि अभी जो पीछे आ रहा है या कोई गाड़ी है कुछ भी है दूर है, लेकिन वो दूर होता नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। निम्नलिखित द्रव्यात्मकों पर विचार कीजिए, उन्हें उनके अपवर्तनांक के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। बताइए इसमें बढ़ते हुए किसका अपवर्तनांक ज़्यादा है और किसका कम है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा ये जैसे लिखे हुए हैं ना ऐसे ही है, यानी कि वन टू थ्री फोर, पहले सबसे ज़्यादा ये खनिज नमक, फिर ये, फिर ये, फिर ये। हीरे का सबसे ज़्यादा होता है, बढ़ते हुए बोल रहा है ना, तो सबसे ज़्यादा हीरे का होता है, फिर नीलम का, फिर रूबी का, ठीक, ये याद रखना, डी बी वाला करेक्ट ऑप्शन होगा। नीचे देखिए दो कथन दिए हुए हैं। अभिनेत लेंस की फोकस दूरी को पक्षामी पेशियों द्वारा समायोजित किया जाता है, क्योंकि लेंस अभिनेत्र लेंस की वक्रता पक्ष्माभी पेशियों के संकुचन या शिथिलता के कारण ये मतलब शिथिलता के कारण शिथिलता के साथ बदलती है। तो इसमें देखिए कारण और ये दोनों सही हैं और ये इसका स्पष्टीकरण भी कर रहा है, ठीक है, ये याद रखिएगा। इस तरीके से साइंस में प्रश्न मतलब बेसिक अंडरस्टैंडिंग में पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी घटना तारों के टिमटिमाने का कारण है? तो भैया देखते हो ना, बच्चे भी पूछते हैं कि ये तारे टिमटिमा रहे हैं, तो क्या एग्जैक्टली वो तारे टिमटिमाते हैं या हमारी नज़रों का फेर है? तो वो हमारी नज़रों का फेर है, वो एक वायुमंडलीय जो है वो घटना है, एक तरीके से कह सकते हैं। अपवर्तनांक, अपवर्तन की, ठीक है, अपवर्तन जो होती है ना, ये अपवर्तन, रिफ्रैक्शन, ठीक है, अलग अलग टाइम पे अलग अलग ये जो प्रकाश, प्रकाश के एक तरीके से ये मतलब एक गुण कह सकते हैं, ये ये अलग अलग चीज़ें करता है, वो रिफ्लेक्शन देता है, रिफ्रैक्शन देता है, डिफ्रैक्शन, ये डिस्पर्सन होता है, ठीक है, तो ये याद रखना। लिटमस विलयन का वास्तविक रंग क्या होता है? लिटमस जो विलयन होता है उसका वास्तविक रंग क्या होता है? तो वो बैंगनी होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम कार्बोनेट का प्रकार है? तो इसमें से कौन सा है जो कैल्शियम कार्बोनेट का प्रकार है? तो ये खड़िया, खड़िया देखा है आपने, सफ़ेद सफ़ेद होती है खड़िया, बहुत लोग खाते भी हैं, खड़िया तो होता ही है, ठीक है। खड़िया के अलावा और कौन कौन सा है? तो ये सारे ही तो हैं, चूना पत्थर भी है, संगमरमर भी है, ठीक, कैल्शियम कार्बोनेट, ये याद रखना। बेकिंग सोडा नहीं है, बाकी सब है, ठीक। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा बी होगा। कौन सा पद किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन सांद्रता के माप को दर्शाता है? कौन सा है जो माप को दर्शाता है? तो वो पीएच बोलते हैं ना, पीएच वाला, पीएच मान, ठीक है। इसमें से मैच करना है, देखिए बहुत इजी है, ये एस टी के सी डी है, यहाँ ये है, यहाँ ये है, ये है, मतलब ये सारे एक दूसरे से मैच जाएंगे, ठीक है। नेटल का डंक मेथनोइक अम्ल होता है, ठीक, तो ये वन टू थ्री फोर याद रखना, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। दंत क्षय को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ महत्वपूर्ण होता है? कौन सा है जो दांत रोकने के लिए महत्वपूर्ण होता है ये, ठीक है। तो ये जो कैल्शियम हाइड्रो एक्सपेटाइट है, ये ये जो है दांतों का क्षय आपने देखा है, किसी किसी के दांत देखिए ऐसे मतलब धीरे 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 वो कट कट के गिर जाते हैं, मतलब उसमें कुछ ऐसा चीज़ लगेगा जो जैसे कि वो दिखेगा आपको ब्लैक ब्लैक सा, और वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है वो, तो वो यही है, इसके लिए जिम्मेदार जो है वो ये है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाती है? ऐसी क्या प्रक्रिया होती है? तो ये एनोडीकरण होती है, एनोडीकरण बोलते हैं उसको, ठीक। उसके द्वारा वो एल्युमिनियम पर मोती, मोटी ऑक्साइड की परत चढ़ाई जाती है। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में, किस क्षेत्र में मधुपुरा नाम से जाना जाता है? यानी कि इसका पुराना नाम मधुपुरा था, तो थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं, मथुरा, <laughs> ठीक है, मथुरा याद रखिएगा। फारसी पुस्तक बहरेज़ ख्वार, ये बहरेज़ ख्वार ये किसने लिखा है? तो ये शेख वजीहुद्दीन अशरफ लखनौरी ने लिखा है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस शहर में पांचवी वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया था? तो ये कहाँ हुआ था? ये थिरुवनंतपुरम में, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा।
ये महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से किस प्रदेश में तेरहवीं हॉकी इंडिया समिट राष्ट्रीय पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 किसने जीता है ये? तो ये पंजाब ने जीता है, ठीक है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड जो सीबीडीटी है उसके बारे में कुछ कथन दिए गए हैं, देखिए कौन सा कथन इसमें सही है। यह केंद्रीय राजस्व बोर्ड अधिनियम 1974 के तहत इसको मतलब एक वैधानिक प्राधिकरण बनाया गया है, ये मतलब है ये ऑलरेडी, ठीक है, ये ऐसा बोल रहा है ये, ठीक है। तो ये सही नहीं है, ये जो चौहत्तर वाला नहीं है, ये उन्नीस सौ तिरसठ का है वो, ठीक है। तो पहला वाला गलत हो गया, दूसरा सही है, ठीक है। वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अंतर्गत आता है, ये सही है, ठीक। तो पहला गलत है, दूसरा सही है। चलिए, leadership group for industry transition lead it two point O ये किसके किसके बीच शुरू की गई? तो ये स्वीडन और भारत के बीच में शुरू की गई है। बेसिकली ये जो कॉप ट्वेंटी एट हुआ था, ठीक है, उसमें ये घोषणा की गई थी, ठीक। किस देश ने संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ के कॉप ट्वेंटी एट में ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम की शुरुआत की थी? तो कौन सा है? भारत ने वहाँ पे ये ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम की शुरुआत की थी, ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। सहयोग और सूचना के आदान प्रदान के संबंध में दिसंबर 2023 में आरबीआई ने किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे? तो ये यूरोपीय सेंट्रल बैंक या बैंक ऑफ अफ्रीका, किसके साथ किया था ये? ये 2000 ये आरबीआई और किसके किसके बीच था ये? तो बैंक ऑफ इंग्लैंड के बीच में, ठीक, ये ध्यान रखना, ये महत्वपूर्ण समझौता है। सोलहवां वित्त सोलहवें वित्त आयोग की जो सिफारिशें हैं वो कब से कब लागू हो रही हैं, मतलब कब से कब तक के लिए हैं वो बेसिकली, तो ये याद रखना है, ये एक अप्रैल 2026 तक लागू होंगे, मतलब तब तक के लिए हैं। वित्त आयोग जो है वो कौन गठित करता है? तो प्रेसिडेंट साहब करते हैं। आर्टिकल कौन सा है? 280, ये याद रखना महत्वपूर्ण है, स्टैटिक पोर्शन ध्यान रखें, ठीक। चलिए, निम्नलिखित में से किस संस्थान या मंत्रालय ने एम्पलीफाइड 2.0 शुरुआत किया? तो ये आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने। बेसिकली ये शहरी सुख सुविधाओं को परखने के लिए एक पोर्टल है ये, ठीक है। हाल ही में निम्नलिखित में से किस संस्थान ने नारकोंडम द्वीप के निकट एक तेल और गैस की खोज की है? तो ये जो काम है ये आईआईटी कानपुर का है, तो ये याद रखिएगा, इसने यहाँ पे खोज की है, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य ने मिशन इन्वेस्टिगेशन 75 डेज ये शुरुआत की है? कौन है? तो ये बिहार ने ये इसकी शुरुआत करी है, ध्यान रखिएगा। रिलायंस जियो ने किसके सहयोग से भारत जीपीटी लॉन्च किया है? कौन, किसके किसके सहयोग से ये? तो आईआईटी बॉम्बे और रिलायंस जियो ने भारत जीटीपी जीपीटी लॉन्च किया है ये, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज़। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य ने दिसंबर 2023 में भारत की पहली पनडुब्बी आधारित अंडर वाटर पर्यटन सुविधा शुरू की है? तो कहाँ पे ये शुरू की गई है? इस तरीके से पहला है तो इस तरीके से याद रखिएगा, ये गुजरात में शुरू की गई है, द्वारका, द्वारका में, ठीक है, वही द्वारका जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नीचे जाके डुबकी लगा के वहाँ पे देखा था ना, ठीक है। अभय हस्तम ये कार्यक्रम है, ये किसके द्वारा शुरू किया गया? तो तेलंगाना सरकार द्वारा है। इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 का विषय क्या था? तो ये इसका विषय क्या था याद रखिएगा, इसका जो विषय है कार्य कौशल और गतिशीलता के भविष्य पर एआई का प्रभाव, ठीक है, ये याद रखना। Impact on AI, impact of AI on the future of works, skilling and mobility, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस हवाई अड्डे को यूनेस्को का प्रिक्स वर्सल्स पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? तो याद रखिएगा ये केम्पेगौड़ा, कहाँ पे है ये? बेंगलुरु वाला है ये, ठीक है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा मेडिटेक मित्र ऑनलाइन की शुरुआत की गई है? तो जाहिर सी बात है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, ठीक। ये देखिए, प्रधानमंत्री ने दिसंबर 2023 में उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस शहर से पहली अमृत भारत ट्रेन को झंडी दी है? तो ये अयोध्या में आपको याद होगा, वहीं से शुरुआत हुई थी, झंडी दिखाई थी। बेसिकली दो है, एक है जो कि कोलकाता से इधर से चलती है, ठीक है, और जाती है आनंद विहार तक, ठीक है, एक, एक इधर से चलती है साउथ के लिए, ठीक, जैसे देखिए ये दरभंगा से दिल्ली के लिए आनंद विहार तक, ठीक, और दूसरी एक है उधर मालदा टाउन से बेंगलुरु तक। तो दोनों याद रखिएगा, ये जो भारत अमृत भारत ट्रेन चली है ये, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा, तो ये कहाँ पे शुरुआत की है? आगरा में, ठीक है, ये ध्यान रखना। मथुरा, ये जो मथुरा से गोवर्धन तक, ठीक, इंट्रा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, एक ही ज़िले में। उत्तर प्रदेश में वन्य जीव संरक्षण से संबंधित पहलों पर विचार करना है, यानी कि कब कब ये शुरू हुए थे बेसिकली। एक सौ इकतीसवें प्रश्न में बोल रहा है कि ये उत्तर प्रदेश में वन्य जीव से संबंधित निम्नलिखित पहलों पर विचार करना है और उन्हें कालानुक्रमिक जो क्रोनोलॉजी है उसके हिसाब से उनको सेट करना है। तो देखिए, कछुआ जो पुनर्स्थापना योजना है, ठीक है, ये कछुआ वाला ये 1986 में शुरू हुआ था, ठीक, तो ईयर लिखते जाइएगा आप लोग, ठीक है, लिख लीजिएगा 1986 में। और प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है वो उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है, ये प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है वो उन्नीस सौ बानवे में। लुप्त प्राय ये जो प्रजातियों वाला है ये प्रजनन केंद्र, ठीक है, ये उन्नीस सौ चौरासी में, ईयर याद रखिएगा, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक। और ये जो है जलीय पारिस्थितिकी तंत्र वाला ये आपका 1900, ये काफ़ी बाद में आया, ये 2013 में आया, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय योजना, ये काफ़ी बाद में लागू हुआ है, तो ये आपका 2013 के आसपास। तो अब अगर करेक्ट ऑप्शन देखेंगे तो तीन वाला पहले आएगा, फिर वन आएगा, थ्री वन। अब यहाँ देखिए थ्री वन कहाँ है, ये है ना, तो थ्री वन टू फोर, ये आप ईयर लिख लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, इसका चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पशु, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? ये इस तरीके से प्रश्न मैचिंग वाले भी आते हैं, ये तो आपको सीधे सीधे पूछ लिया उसने कि पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ है, ठीक है, बरेली में है। लेकिन कई बार इधर संस्थान दे देगा, इधर इधर जगह का नाम दे देगा, तो आपको उसको मैच करना होगा, तो याद रखिएगा। जैसे C D R I, C D R I जो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान है, सी डी आर आई कहाँ है? वो लखनऊ में है, ठीक है, लखनऊ में है। दलहन वाला है, पल्सेज वाला, ये सब पूछे गए हैं, बहुत बार बार पूछे गए हैं ये सब, ठीक है। पल्सेज वाला कानपुर में है, ठीक है। एक सब्जी वाला अनुसंधान संस्थान है वाराणसी में है, ठीक। बकरी अनुसंधान मथुरा में है, ठीक है। भारतीय घास स्थल और चारा अनुसंधान ये कहाँ है? ये झांसी में है। तो ये सब याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है, ये सब बार बार पूछे जाते हैं, ठीक। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा उत्तर प्रदेश के संबंध में सत्य नहीं है? देखिए तो कौन सा इसमें सही नहीं है? देखिए मिर्ज़ापुर विंध्यवासिनी मंदिर के लिए प्रसिद्ध है, तो बिल्कुल ठीक है, ये वहीं पे है, विंध्यवासिनी जो मंदिर है वो मिर्ज़ापुर में ही है। रुस्तम खान ने 1625 में मुरादाबाद की स्थापना की थी, ठीक है, ये भी सही है। देवीपाटन मंडल का मुख्यालय बहराइच में है, बिल्कुल नहीं, ठीक है, ये गलत लिखा हुआ है। देवीपाटन का बहराइच में ये नहीं है, इसका मुख्यालय जो है वो ये गलत है, ये इसे कथन सही नहीं है पूछा है ये ना, तो वो बलरामपुर में है, ठीक है, ये याद रखना, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, झांसी शहर पहुज और बेतवा नदी के बीच में है, तो ये ठीक है, ये दोनों ठीक है, ये मतलब ये सारे कथन सही हैं, एक सिर्फ ये सी वाला गलत है, बाकी ठीक है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखते हैं, ठीक है, ये इसमें जो सी वाला गलत है, देवी पाटन का मुख्यालय है कहाँ पे? तो देवी पाटन का जो मुख्यालय है वो गोंडा में है, ठीक, ये चीज़ मतलब ध्यान रखिएगा आप लोग, मैंने शायद अभी कुछ और बता दिया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, कितने मंडल हैं वैसे यूपी में? तो अठारह हैं, ठीक, याद रखिएगा। कुछ कुछ ऐसे हैं जिनमें मतलब चार ज़िले हैं, छः ज़िले हैं, पाँच ज़िले हैं, इस तरीके से। सबसे जो बड़ा जो मंडल है वो लखनऊ, कानपुर और मेरठ है, इनमें छः छः ज़िले हैं, ठीक। और अगर सबसे छोटे बात करें तो वो कई सारे हैं, जैसे तीन तीन ज़िले वाले हैं, मिर्ज़ापुर वगैरह हो गया ये सब, ठीक है, बस्ती, झांसी, ये सब में तीन तीन ज़िले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा है ऐसे उत्तर प्रदेश से मध्ययुगीन वास्तुशिल्प के संदर्भ में सही है? तो वास्तुशिल्प के संदर्भ में इनमें से कौन सा सही है? तो ये पढ़िए, आगरा किला को उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को विश्व धरोहर घोषित किया गया था, ठीक है, ये तो सही है। महताब बाग का निर्माण शाहजहाँ ने करवाया था, क्या ये सही है? Is it correct? तो मेरे हिसाब से ये गलत है। क्यों गलत है? देखिए, ये जो महताब बाग है ये कहाँ पे है? ये आगरा में है, ठीक। और ये बाबर ने 1530 में इस उद्यान का जो है वो निर्माण करवाया था, तो यही गलत है, बाकी ठीक है। तो केवल एक सही है इसमें बस, ठीक, याद रखिएगा। निम्नलिखित गायकों में से कौन सा या से फतेहपुर सीकरी घराने से संबंधित हैं? तो इनमें से कौन से हैं? तो ये जो मुनीर खातून बेगम हैं, ये जो है, ये नहीं, इसमें नहीं, ये फतेहपुर सीकरी बोल रहा है, तो कई सारे ऑप्शन हैं। देखिए, ये केसरी बाई, ठीक है, केसरी बाई नहीं है, ठीक, ये सैयद खान और ये आपके गुलाम रसूल खान, यही हैं दो, टू और फोर, बाकी अलग-अलग हैं, ठीक है, जैसे अलग-अलग घराने हैं उनके अलग-अलग हैं, ठीक है। ये सही जो है इसमें यही लोग हैं, सैयद खान और गुलाम खातून खान, रसूल खान, सी वाले करेक्ट ऑप्शन है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में हिंदी संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो 1976 में की गई थी, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। उर्दू को बताइएगा कमेंट करके कि उर्दू को इधर उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा या आधिकारिक भाषा कब घोषित की गई थी, वर्ष बताइएगा आप लोग कमेंट करके। निम्नलिखित में से कौन सा या से यश भारती पुरस्कार के संदर्भ में सही है, पूछ रहा है सही, तो सही इसमें देखिए, यह इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी, ठीक है। यह केवल साहित्य सामाजिक कार्य के लिए दिया जाता है, ऐसा नहीं है, इसमें और सारे और भी चीज़ें होती हैं, तो ये याद रखिएगा। सही है सिर्फ इसमें कौन सा, यही वाला कि इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक। और भी हैं इसमें, चिकित्सा, फिल्म, विज्ञान सब है इसमें, ठीक। <clears throat> सॉरी, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में उत्तर प्रदेश वानिकी योजना किसकी सहायता से शुरुआत की गई थी? तो ये जो 1998 में ये शुरुआत हुई थी, ये वर्ल्ड बैंक, उसी के द्वारा ये शुरुआत हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पे फिर दिया हुआ है, इसमें मैच करना है कि कहाँ कौन सा है। तो कछुआ वाला याद है आपको, वाराणसी में है, ठीक है, ये ध्यान रखना। और अदर जो हैं उनको भी ध्यान रखिएगा, जैसे ये कैमूर वाला हो गया मिर्ज़ापुर और इधर, ठीक है, तो ये कैमूर वाला इधर आ गया, यानी कि ए का टू बी का वन, ठीक। किशनपुर ये जो आपका लखीमपुर खीरी वाला क्षेत्र है यहाँ पे है, ठीक है, तो किशनपुर लखीमपुर खीरी हो गया। और सोहागी बरुआ ये आपका महाराजगंज, ठीक। इस तरीके से देखेंगे तो आपका ये कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी वाला, A two B one C four D three, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे नीम कोटेड यूरिया के संदर्भ में सही है? कौन सा सही है नीम कोटेड? नीम कोटिंग जो है वो नाइट्रीकरण प्रतिरोधी के रूप में कार्य करती है, ये क्या सही है बताइए आप लोग, ठीक है। तो ये सही है, नाइट्रीकरण प्रतिरोधी के रूप में ये <clears throat> पता नहीं गले में क्या हो गया। <laughs> नीम कोटिंग जो नाइट्रीकरण है वो ठीक है, प्रतिरोधी के रूप में कार्य करती है, ये सही है। और ये सभी घरेलू उत्पादकों के लिए अनिवार्य है कि वो किसी भी प्रकार के यूरिया का उत्पादन नीम कोटेड यूरिया के रूप में करें, तो ये ठीक है, ये दोनों कथन सही है, आपका ये करेक्ट आंसर ए होगा, ठीक। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद I C A R, I C A R जो Indian Council of Agriculture Research है, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये याद रखना उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी इसकी स्थापना, ठीक, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। इससे जो ये क्या बोलते हैं, इससे जो जितनी भी कृषि से संबंधित जो भी संस्थाएँ हैं वो सब इससे लगभग लगभग सब इससे एफिलिएटेड रहती हैं। और ये अठारह सौ साठ के जो पंजीकरण है, सोसाइटी पंजीकरण, उसमें ये अधिनियम के तहत ये पंजीकृत सोसाइटी है ये आई सी ए आर। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के घटक हैं? इनमें से कौन सा है जो कि जीरो बजटिंग के घटक हैं ये? तो ये सारे ही घटक हैं ये, जीवामृत, आच्छादन, बीजामृत, वापस, ये सारे ही आते हैं इसमें नेचुरल ये फार्मिंग में, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सी प्रशांत महासागर की शीत धारा नहीं है? तो देखिए ये सब हैं, ये वाली नहीं है, गर्म धारा है, ये है वहीं की प्रशांत महासागर लेकिन गर्म है। निम्नलिखित में से कौन सा जल विद्युत परियोजना और राज्य सही सुमेलित नहीं है? डायोंग, डोयांग ये सही है नागालैंड, टिहरी ठीक है उत्तराखंड, कामेंग ठीक है, कोटेश्वर ये मिजोरम में नहीं है, उत्तराखंड में है, ठीक, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा इसे पर्वत, पर्वतीय दर्रा राज्य मतलब ये सुमेलित नहीं है? तो देखिए रोहतांग ठीक है, बनिहाल ठीक है, नाथुला ये आपका अरुणाचल में नहीं है, सिक्किम में है, बाकी भोरघाट महाराष्ट्र में पड़ता है, सही है। साइमन कमीशन के बारे में कुछ दिया गया है कथन, देखिए इसे वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस में भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ उन्नीस के तहत कामकाज की समीक्षा के लिए यहाँ पे बुलाया गया था, तो बिल्कुल ठीक है, ये बुलाया गया था, इसी के लिए आया ही था बेसिकली। इसे द्वैत शासन को समाप्त करने की इसने अनुशंसा की थी, तो ये भी सही है, दोनों सही हैं, द्वैत शासन समाप्त करने के लिए कहा था इसने। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की घटनाओं पर विचार करिए, उन्हें कालानुक्रमिक लगाइए। देखिए सबसे पहले जो है ये याद रखिएगा चंपारण सत्याग्रह होता है इसमें, फिर ठीक है चंपारण के बाद जो है अहमदाबाद वाली ये हड़ताल होती है, फिर खेड़ा, फिर बारदोली, ठीक, ये उन्नीस सौ सत्रह, ये 1918 और ये भी 1918 खेड़ा वाला भी, बारदोली आपका 1928 ठीक। तो इस तरीके से बी वाला करेक्ट ऑप्शन बनेगा आपका, ध्यान रखिएगा। हड़प्पाई लिपि के संदर्भ में कुछ कथन दिया गया है, इसमें चित्रात्मक तथा वर्णमालाई दोनों चिन्हों, ये दोनों चिन्ह मतलब शामिल थे, चित्रात्मक और वर्णमाला दोनों थे, ठीक है। तो ये सही है क्या? ये चित्रात्मक तो थी, लेकिन क्या वो उसमें वर्णमाला आपको दिखती थी? कहीं दिखती है कि <laughs> लिखा हुआ हो उसमें, कहीं आपको, आपने कहीं देखा हो पिक्चर में? नहीं है, ठीक है। सिर्फ हमने ये पढ़ा है इतिहास में कि सिर्फ जो हड़प्पाई लिपि थी वो चित्रात्मक थी, कहीं कुछ ऐसा बना हुआ है, कहीं कुछ इस तरीके से, मतलब अजीब अजीब से ऐसे ऐसे चित्र बने हुए हैं, ठीक। तो ये याद रखना, सिर्फ इसमें दूसरा सही है जो कि ये बाएं से, दाएं से बाईं ओर लिखी जाती थी, बाकी सब वो पहला वाला जो है वो गलत है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है कि ऋग्वैदिक प्रशासन में अक्षवाप या अक्षावाप किसे कहते थे? तो ये लेखाकार हुआ करता था, ठीक है। अलग अलग रत्निन हुआ करते थे जो राजा के सहयोग के लिए होते थे, जैसे भागदूत हो गया कर संग्रह करता, सारथी इसमें सूत कहा जाता था, ठीक है। ये संदेशवाहक अलग हो गया, छत्री जो है प्रतिहारी होता था, तक्षण को बढ़ई बोलते थे, बढ़ई, ठीक है। ये सब पूछे गए हैं, तक्षण, ठीक। ग्रामीणी ग्राम प्रधान होता था, सेनानी सेनापति होता था, पुरोहित मुख्य पुजारी होता था, रथ निर्माता ये ये होता था रथकार, ठीक है। ये सब याद रखना। ये देखिए इसमें एक तरफ महाजनपद और राजधानी, इसे भी प्रश्न ये बनते हैं, इस तरीके से पूछे जाते हैं। जो सोलह महाजनपद हैं उनके नाम और उनकी राजधानियाँ आपको एकदम कंठस्थ होनी चाहिए, नहीं कंठस्थ है तो कंठस्थ कर लीजिए, उससे प्रश्न कहीं ना कहीं पूछा जाता है ही है, ठीक। तो इसमें वत्स ये अंग की चंपा, ठीक है, बी का टू आपको देख सकते हैं, दो ऑप्शन, बाकी ये हटा सकते हैं, एलिमिनेशन मेथड ऐसे ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब देखिए सूरसेन आपका जो है वो मथुरा, चेदी सुत्तमती और ये वत्स जो है आपका कौशाम्बी, ठीक। तो ये जो करेक्ट जो ऑप्शन बनेगा आपका बी बनेगा, A one B two C four D three, ठीक है। इस तरीके से पूरे पचास, एक सौ पचास प्रश्न मैंने सॉल्व करा दिए, हल करा दिए आपके, और जहाँ ज़रूरत थी, जहाँ आवश्यकता समझी मैंने, वहाँ पे मैंने व्याख्या भी कर दिया। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके बताइएगा आप लोग, लाइक और शेयर सब्सक्राइब भी करवाइएगा, ठीक है। लाइक शेयर कर ज़रूर कर दीजिएगा इसको, ठीक। अगर आप लोग प्रोत्साहित करेंगे तो मैं इसकी इस टेस्ट सीरीज़ को, मॉक टेस्ट को आगे कंटिन्यू करूँगा, अदरवाइज़ इसको मैं होल्ड कर दूँगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।